नमस्कार आप देख रहे हैं गुड नीज टुडे और फैक्ट चेक के साथ मैं हूँ अनन्त भट सोशल मीडिया की दुनिया बड़ी ही अजब है यहाँ सूचनाओं का तस्वीरों का वीडियो का फ्लो ऐसा है कि एक पुरानी होती नहीं कि नई की एंट्री हो जाती है और कुछ तो ऐसी हैं जिनको वारिल होने में देर नहीं लगती ऐसे में यह तैक करना मुश्किल होता है कि जो सूचना सामने आई वो सही है गलत है जूट है सच है क्या है और इसके लिए जरूरी है कि हम उनका फैक्ट चेक करें उनकी तह तक जाए पूरी परताल करें और इसके बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचे और यह तैक करें कि हमने जो देखा सुना हमने जो पढ़ा वो सच है या नहीं तो इसके लिए हम fact check करते हैं आपके लिए ताकि आप पूरा सच जान सके तो आज हम सबसे पहले आपको बताते हैं कि किन ख़बरों की परताल हम करने वाले हैं पहली खबर जिसके हम परताल करने वाले हैं इसके जरीए दावा किया जा रहा है कि बागेशो धाम में भक्त हर दिन नोट वर्शा करते हैं इससे जुड़ा एक वीडियो वाइरल हो रहा है और इस वीडियो के अधार पर तमाम दावे किये जा रहा है अब इसकी सचाए क्या ह ये आज आपको पता चल जाएगा दूसरी जो हमारी खबर है उसमें उस वीडियो की तहकिकात करेंगे जिसके जरीए दावा किया जा रहा है कि सूरत में रस्ते पर सड़क पर कोई हीरे फैक कर चला गया और उसको पाने के लिए वहाँ पर लूट मच गई अब इस वीडिय है क्या है ये भी आज आपको पता चलेगा तो चले शुरू करते हैं अपना इस सफर सोशल वीडिया पर बागेश्व धाम से जुड़ा एक वीडियो वारल हुआ है जिसमें पंडित ध्रेंदर शास्त्री पर कुछ भक्त नोटों की बारिश कर रहा है दावा क्या जारा है कि बाबा के धाम में भक्त हर दिन नोट वर्शा करते हैं यानि डिवे दरवार में आने वाले भक्त नोट लोटाते हैं वारल वीडियो की सच्चाए क्या है इस रिपोर्ट में देखे पागेश्वर बाबा पर रुपियों की बारिश भक्तों ने हवा में उड़ाए हजारो नोट बागेश्वर धाम में आधी रात में नोट वर्शा का सच्किया सोशल मेडिया पर ये वीडियो खूब वारल हो रहा है नोटों की बारिश हो रही है वीडियो में ये भी नजर आ रहा है कि बागेश्वर धाम के सरकार अचारे धिरेंद्र शास्तरी अपने सिंगासन पर बैठे हुए है दर्वार में भक्तों का ताता लगा हुआ है बाबा बागेश्वर के सामने भजन गाया जा रहा है और नोटों की बढ़सात हो रही है सोशल मेडिया पर वीडियो को लेकर दावा किया जा रहा है कि बाबा के धाम में अब भक्त हर देन नोट वर्शा करते हैं यानि देवे दर्वार में आने वाले भाद नोट लूटाते हैं सोशल मेडिया के कई प्रेटफ़ाम पर ये वीडियो तेजी से वारल हो रहा है बागेश्वर धाम के बाबा धिरेंदर शास्त्री लगातार सुरुख्यों में रहते हैं उनका कोई भी आयोजन हो चाहे वो अपने धाम पर करें कहीं और वहां हजार उन लाखों के तादाद में लोग पहुंचते हैं और उससे जुड़ी खबरे भी मीडिया में च्छाई रहती हैं और सोशल मीडिया पर भी उनके नाम से जुड़े कई वीडियो वारिल होते रहते हैं कई में उटपटां दाबे भी कर दिये जाते हैं अब एक वीडियो ये वारिल हो रहा है और इस वीडियो के जरी दावा किया जारा है तो हमारे मन में संशे पैदा हुआ कि कहीं तस्वीर कुछ और है, कहानी कुछ और है, उसको किसी और तरीके से परसुत तो नहीं किया जा रहा है। लेहाजा हमने इस वीडियो की पर्ताल करने की ठानी, इसकी तहह तक जाने की ठाने की उड़ते हुए नोटों का आखिर सच है क्या। पर्ताल में जो सवाल हमारा हिस्सा बने, वो सवाल थे क्या वारेल वीडियो बागेश्वर धाम का है जैसा की दावा किया जा रहा है। और जब पर्ताल आगे बढ़ी, जब पूरी तस्वीर साफ हुई, तो सच भी सामने आ गया। धाम में दर्शिंकर में और उनका आशिर्वात लेने पहुचे थी। इसी दोरान गुजराती भजन गायक किर्ती दान गडवी भी पहुचे थी। जब किर्ती दान गडवी भजन गा रहे थी, तो नोटों की बारिश की गए। तरसल बागिश्वर धाम में 4 जुलाई से 1 जुलाई तक धार्मिक आयोजन हुआ था। 5-30 कारिकरम के दोरान 1-3 जुलाई तक गुरू पोड़ी में महस्व मनाया गया, जिसमें लाको लोग बागिश्वर धाम के पिठा दिश्वर, धिरंद शास्त्रे से गुरू दक्षिडा लेने के लिए पहुचे थी। चार जुलाई को पंडी धिरंद किश्वर शास्त्रे का जन मुश्व मनाया गया, जो की रात करेव धाई वज़े तक अनुवरत रूप से चलता रहा, इसी दोरान का ये वीडियो है। इस तरह हमारी पर्ताल से ये साफ हो गया कि नोट वर्शा का वागिश्वर धाम से कोई लेना दिना नहीं। सोशल मेडिया पर बाबा से जोड़ कर किया गया दावा भरामित करने वाला है। टीम फैक्ट चेक गुड़न्यू श्टूडे। सोशल मेडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें दावा क्या जा रहा है कि गुजरात के सूरत में मंदी से परेशान हीरा वैपारियों ने हीरे सड़क पर फिंकती है। लेकिन जब फैक्ट चेक टीम ने इस वीडियो की पड़ताल की तो कहानी कुछ और ही सामने आई की। गुजरात का सूरत शहर डायमंड कैपिटल के नाम से मशूर है। दुनिया में पिकने वाले 90 प्रतिशत हीरो को इसी शहर में काठा और पॉलिश किया जाता है। लेकिन पिछले कुछ समय से इस ख्वेत्र में मंदी का आलम देखने को मिल रहा है। इसकी प्रमुक वजह रूस यूक्रेन युद्ध को माना जा रहा है। क्योंकि रूस कच्चे हीरो का सबसे बड़ा सप्लायर है और उस पर पश्यमी देशों ने तमाम तरह के प्रतिबंध लगा रखे हैं। इन प्रतिबंधों के चलते भारत के लिए रूस से हीरे आयत करना मुश्किल हो गया है। इन सब के बीद सोशल मेडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जुसमें लोगों को जमीन पर बैट कर कुछ बिंते देखा जा सकता है। जहां कुछ हीरावे अपारियों ने मंदी से तंग आकर अपने हीरे रास्ते में ही फेक दिये। वीडियो में दिखाई देता है कि सड़क पर बैठे लोगों को वहां से गुजर रहे बाइक सवार रुक रुक कर कौतुहल से देख रहे हैं। एक ट्वीटर यूजर ने इसे शेयर करते हुए लिखा है कि सूरत में भयानक मंदी से परिशान हीरा वे अपारियों ने हीरे रास्ते में फेक दिये। सोशाल मीडिया के कई प्लेट फॉर्म पर इसी मिलते जुलते दावे के साथ इस वीडियो को शेयर किया जा रहा है। और इस वीडियो के जरीए दावा एक किया जा रहा है कि कोई हीरे फैंक कर चला गया और इसको मंदी से जोड़कर देखा जा रहा है। इस वीडियो के जरीए दावा किया रहा है। अगर दावा सच है तो घटना कब की है। कब की है घटना कब इतनी भारी संख्यावे लोग सड़कों पराए हीरों को चुनने के लिए आफसर हीरे कौन फैक के चला गया। कहीं वाइरल वीडियो के जरीए यूजर्स को घलत जानकारी तो नहीं दी जा रही। कि तवाम एहम सवाल थे जिनके जवाब जानना जरूरी था। हमने फैक्ट चेक किया और जवाब भी मिल गया। वाइरल वीडियो की सचाई क्या है ये जानना जरूरी हो गया था। गुड़नीस तुड़े की फैक्ट चेक टीम ने अपनी परताल शुरू की। कीवर्ड के जरीय तलाशने पर हमें इस घटना से संबंधित एक रिपोर्ट एक आधिकारिक वेबसाइट पर मिले। इस रिपोर्ट में ये बताये गया है कि घटना वराचा सूरत के मिनी बाजार इलाकी की है। इस इलाके में हीरे पड़े होने की सूचना मिलते ही वहाँ लोगों का जमावड़ा लग गया। बड़ी संख्या में लोग वहाँ पहुँचकर हीरे बटोरने लगे। लेकिन जब हकीकत सामने आई तो सब के होश उड़ गये। असल में ये सभी हीरे नकली थे। ऐसा कहा जाने लगा कि किसी ने जान बुझ कर प्रैंक करने की रादे से इन्हें फेका था। सर्च के दोरान कई और रिपोर्ट सहाथ लगी। इन रिपोर्ट्स में भी यही लखा है कि जो हीरे लोगों को मीनी बाजार में मिले थे वो नकली थे और उनका इस्तेमार कपडों पर कारीगरी करने और आर्टिफिशिल ज्वेल्डी बनाने मी किया जाता है। दरसल वराचा इलाके में सबजी मंडी की तरह डायमंड की भी मंडी लगती है। यहां लोग फुटपात पर बैटकर डायमंड बेचते हैं। इसी इलाके में ये घटना हुई जिसे लेकर डायमंड कारोबारियों में खासी नाराजगी है। और उन्हें लग रहा है कि किसी ने उनके साथ मज़ाक किया है वर्चा पुलिस स्टेशन के पुलिस इंस्पेक्टर अलपीश गबानी ने भी गुडने उस तुड़े की फैक्ट चेक टीम को ये जानकारी दी कि जो हीरे सड़क पर गिरे पाये गए थे वो नकली थे इस संबंद में किसी ने पुलिस में कोई शिकायत नहीं की है इस बारे में और जानकारी पाने के लिए फैक्ट चेक टीम ने सूरत डाइमंड एस्सेशन के पूर अध्यक्ष दिनेश नवडिया से संपर्ख किया जिनके जरी ये सच सामने आया कि वाइरल वीडियो में दिख रहे हीरे 200 रुपे किलो के भाव पर बि इतना में जो लोग चीज जमीन से उठा रहे थे वो असली हीरे नहीं थे ये बेहत मामुली क्वालिटी के नकली हीरे थे जोती दिवेदी के साथ टीम फैक्ट चेक गुड़निश तुड़े